टीपू सुल्तान जो था दक्षिण में बहुत जबरदस्त रणनीति से चल रहा था। हैदर अली का बेटा क्या था? टीपू सुल्तान। टीपू सुल्तान अंग्रेजों की सबसे कमजोर नस को पकड़ लिया था। अपनी अंगूठी पर इसके राम लिखा हुआ था। इसने हिंदू मुस्लिम के साथ कोई भेदभाव नहीं किया, इसलिए इसकी जनता का अटूट विश्वास किसके साथ था? हैदर, टीपू सुल्तान और हैदर अली दोनों के साथ था, लेकिन टीपू सुल्तान के साथ ज्यादा था।
दो किताबें तो आप पढ़ते नहीं, लेकिन khan sir भी इस बात को बता रहे हैं ना, सारा सारांश यही है, आप लोग पढ़ते नहीं, इसलिए मुझे khan sir का वीडियो आपके सामने रखना पड़ा। देखो पहले मुझे बताओ कि टीपू सुल्तान को हम क्या कहेंगे? देशभक्त कहें, शहीद कहें, योद्धा कहें, हिंदू विरोधी कहें, Mysore का, Mysore का राजा कहें, साउथ का हीरो कहें, नॉर्थ का villain कहें, हिंदू का दुश्मन कहें या फिर मुस्लिम का दोस्त कहें, क्या कहें पता नहीं ना। मैं आपको बताता हूं जनाब, एक ना बहुत प्यारा सा डिस्क्लेमर दे देता हूं कमेंट सेक्शन में, फिर कभी भी भविष्य में ये मत कहना कि हमें ना स्कूल डेज में बहुत सेलेक्टिव हिस्ट्री पढ़ाई गई, सब कुछ हमें हिस्ट्री के अंदर नहीं पढ़ाया गया। अरे मुझे बताओ, आठवीं नौवीं दसवीं क्लास के अंदर आपके पास कितना दिमाग होता है? जितना आपको पढ़ाना चाहिए उतना आपको पढ़ा देगा। बेसिक्स की जरूरत थी, बेसिक्स आपको दे दिए गए। आपको, आप चाहते हैं कि आपको यूपीएससी लेवल का जो सिलेबस है ना वो आपको आठवीं नौवीं दसवीं क्लास तक पढ़ा दिया जाए, इस हिसाब से आपको यूकेजी और एलकेजी में पीएचडी करवा देते हैं, फिर कितना मजा आएगा। इलेवन ट्वेल्थ क्लास में जब आपको खुद की स्ट्रीम चाहिए होती है, आप साइंस लेते हैं, कॉमर्स लेते हैं, लेते हैं, आर्ट्स कितने लेते हैं बताओ? आप में से आर्ट्स किसने लिया? भाई साहब ग्रेजुएशन करेंगे बीटेक मैकेनिकल में और आप हिस्ट्री की टेक्निकलिटीज में बात करेंगे। ग्रेजुएशन किसी और में और ज्ञान किसी और पर। लिखा तो साहब ना इतिहास की किताबों में है जो आपने पढ़ी नहीं है, सिर्फ व्हाट्सएप पर देख लिया और आपने बोलना शुरू कर दिया। औरंगजेब ऐसा था कि अकबर ऐसा था कि टीपू सुल्तान ऐसा था, महाराणा प्रताप ऐसे थे, पता कुछ नहीं है। आज सारे आंकड़े टीपू सुल्तान के जब मैं तोड़ूंगा ना तो आपको समझ में आ जाएगा कितने बड़े हम चौमू निकले हैं, है ना। ये बात आप समझिएगा। अगर फिर भी आप वही चीज रटेंगे तो भाई साहब एक चीज होगी, आप एक घुटने पे चीरा लगा कर दिमाग देखा जाएगा कि अगर दिमाग मिल जाता है तो फिर ये देखा जाएगा कि आपका जो हार्ट था ना कहीं बेवकूफियां तो पंप नहीं कर रहा था, फिर वो देखा जाएगा। समस्या यही है कि सारा कुछ नहीं समझ में आया। देखिए, हिंदू संगठन दावा करते हैं कि टीपू एक एंटी हिंदू है, उन्होंने हिंदुओं के मंदिरों को तोड़ा है, हिंदू महिलाओं की इज्जत पर प्रहार किया है और ईसाइयों के चर्चों पर हमले किए हैं। राइट विंगर्स का एक यह सबसे बड़ा आरोप है कि टीपू ने कर्नाटक के कुर्ग में हजारों कोडवा समुदाय के लोगों की जान ले ली थी। साथ ही दबाव डाल करके मंगलोर में कैथोलिक क्रिश्चियंस को मुस्लिम बनाया था कि वो एक कट्टरवादी मुसलमान थे, ठीक है, जो इस्लामिक राज्य बनाना चाहते थे। ये बात गलत है। टीपू एक राजा थे और किसी भी मध्ययुगीन राजा की मिडाइवल एज में अगर आप देखेंगे उस तरह से बगावत करने वाली प्रजा का मनोबल तोड़ने के लिए अत्याचार किया जाता था। सिर्फ टीपू सुल्तान नहीं, हर कोई। मिडाइवल में अगर आप देखेंगे तो राजाओं का इतिहास ऐसी घटनाओं से भरा पड़ा है। इस आधार पर टीपू को शैतान बनाना या फिर हिंदुओं का दुश्मन कहना ये इतिहास की गलत व्याख्या होगी, सेलेक्टिव अप्रोच रहेगा। आगे जब नेताओं के भाषण बताऊंगा आपको समझ में आ जाएगा। दो हज़ार पंद्रह में आरएसएस के मुखपत्र पांच जन्य में भी टीपू सुल्तान की जयंती पर टीपू को दक्षिण का औरंगजेब बताया गया था, लेकिन बाद में आरएसएस कहता है सच्चा देशभक्त है। अरे तो कन्नड़ भाषा में लिखी भारत भारती नाम की सीरीज में आरएसएस ने टीपू को सच्चा देशभक्त और हीरो बताया था और इसमें टीपू के बारे में किसी भी तरह की नेगेटिव टिप्पणियां या फिर कोई कमेंट नहीं किया गया था।
अब थोड़ा सच्चा इतिहास जान लेते हैं और कुछ गलतियां जो अमूमन की जाती है वो भी समझ लेते हैं। अब आप कहेंगे कि मैं इसकी बात क्यों कर रहा हूं। देखो, आज बात इसीलिए करनी पड़ रही है क्योंकि 15 अगस्त को शिवमोगा में वीर सावरकर और टीपू सुल्तान की पोस्टर रैली निकाली जा रही थी। इस दौरान दो गुटों के बीच झड़प झड़प हो जाती है, जिसमें जबी उल्लाह नाम के एक शख्स ने एक पुलिसकर्मी पर चाकू से हमला कर दिया था। चार लोगों को गिरफ्तार किया गया था और इलाके में धारा 144 लगा दी गई थी। ये 15 अगस्त की बात है। इस घटना से पता क्या होता है? इस घटना से टीपू सुल्तान के नाम पर एक बार फिर से बहस छिड़ जाती है और व्हाट्सएप पर मैसेज लगातार वायरल हो जाते हैं, जो पढ़ने के बाद तो मुझे लगता है कि यार पब्लिक आखिर पढ़ पब्लिक आखिर पकड़ क्यों नहीं पाती है। तो हम बहस करते हैं, समझिए। देखिए, 20 नवंबर 1750 को कर्नाटक के देवनाहल्ली में Mysore के शासक हैदर अली खां के घर एक बच्चे का जन्म होता है। हैदर ने अपने बेटे का नाम सुल्तान फतेह अली खान शाहाब रखा था। बाद में इसी बच्चे को टीपू सुल्तान के नाम से जाना गया था। विवादों में होने के बावजूद टीपू सुल्तान ने न सिर्फ अच्छे शासक बल्कि योद्धा के तौर पर भी जाना जाता है। 15 साल की उम्र में टीपू सुल्तान ने सन 1766 में अंग्रेजों के खिलाफ लड़ाई लड़ी थी। 1766 में अंग्रेजों के खिलाफ लड़ी गई Mysore की पहली लड़ाई में अपने पिता का साथ दिया था और अंग्रेजों को बहुत बुरी तरह से परास्त किया था। उस युद्ध में टीपू के पराक्रम को देखते हुए पिता ने उन्हें शेर ए Mysore कहा था। सन सत्रह सौ बयासी, 1782 में टीपू Mysore के शासक बन जाते हैं और 10 साल तक ये रहते ना, पता क्या होता, अंग्रेज की साउथ से गायब हो जाते हैं। टीपू सुल्तान ने अपने शासनकाल में कौन-कौन से महत्वपूर्ण युद्ध लड़े हैं ये तो पता होगा आपको। देखो, टीपू सुल्तान की पहली लड़ाई द्वितीय अंग्रेज Mysore युद्ध था। मंगलौर की संधि के साथ युद्ध को समाप्त किया और सफलता हासिल की। 15 साल की उम्र में अंग्रेजों को हराने के बाद सुल्तान के तौर पर भी पहली लड़ाई में टीपू ने जीत हासिल की थी। ये युद्ध जो था 1780 से 84 के बीच लड़ा गया था। दूसरा, तृतीय अंग्रेज Mysore युद्ध टीपू सुल्तान की शासक के तौर पर दूसरी बड़ी लड़ाई थी। यह युद्ध श्रीरंगपट्टनम की संधि के साथ समाप्त हुआ और टीपू को अपने प्रदेशों का आधा हिस्सा हैदराबाद के निजाम एवं मराठा साम्राज्य के प्रतिनिधि ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के लिए छोड़ना पड़ा था। यह युद्ध 1790 में लड़ा गया था। अंग्रेज Mysore युद्ध 1799 में हुआ था, जब अंग्रेज मंगलौर संधि की शर्तों से मुकर जाते हैं, जैसे कि अमेरिका वर्ल्ड वॉर वन में मुकर गया था। 1799 में दोनों के बीच आमने सामने की लड़ाई हुई थी। इस लड़ाई में टीपू सुल्तान की सेना के बड़े अधिकारी मीर सादिक ने गद्दारी कर दी और वह अंग्रेजों से जाके मिल जाता है। इसी वजह से करीब तीन महीने की लड़ाई के बाद जब ये युद्ध के मैदान में अंग्रेज से लड़ते हुए टीपू सुल्तान शहीद हो जाते हैं। जो जो शब्द मैंने ऊपर बोले थे ना, वो वो शब्द अब नीचे आ रहे हैं। मेजर अलेक्जेंडर एलन ने बाद में इस युद्ध का जब जिक्र किया ना, अपनी किताब में लिखा, तो उन्होंने कहा था कि जो टीपू सुल्तान थे ना, उनके मरने के बाद भी ना अंग्रेज के सैनिक ना उनके शरीर को छूने में थर थर कांप रहे थे। ये बड़ा खूंखार आदमी उठ गया तो मतलब सरतन से जुदा कर देगा। Mysore में हिंदू बहुमत में थे, इसलिए टीपू सुल्तान ने Mysore समेत राज्य के कई स्थानों में मंदिर भी बनवाए थे। श्रृंगेरी, श्रीरंगापट्टनम, कालूर जैसे मंदिरों के जवाहरातों की सुरक्षा मुहैया करवाई थी। अगर टीपू कट्टरपंथी मुसलमान होता तो मठ का निर्माण क्यों करवाता? अपने लिए दुआओं के तौर पर हिंदू धार्मिक तरीके से पाठ की बात क्यों करता? 1759 में आदि शंकराचार्य के द्वारा बनाए गए तिरुपति मंदिर पर मराठाओं ने हमला किया था, तो हिंदुओं की धार्मिक भावना को देखते हुए टीपू सुल्तान ने इसका पुनर्निर्माण कराया था। इतिहास में ना इस बात के भी प्रमाण हैं कि टीपू ने ब्रिटेन की सेना में काम करने वाले मुसलमानों को भी नहीं बख्शा था। ये मुसलमान अंग्रेज सेना में घुड़सवार के तौर पर नौकरी करते थे, दंड दिया था भाई साहब। इतिहास की किताब पढ़ेंगे समझ में आएगा आपको। सेलेक्टिव पर्सपेक्टिव के साथ मत चलो, पढ़ने के बाद पर्सपेक्टिव बनाओ, सल्यूट है, बिना पढ़े नहीं। कुछ समय से ना भाजपा के नेता और दक्षिणपंथी इतिहासकार टीपू को हिंदुओं का दुश्मन और मुस्लिम सुल्तान के रूप में हमेशा पेश करने की कोशिश करते हैं। टीपू को हिंदुओं का सफाया करने वाले शासक के तौर पे आपको बताया जाता है, लेकिन इतिहासकार को पढ़ते हो कि व्हाट्सएप पढ़ते हो? लेकिन इतिहासकार को कहाँ पढ़ोगे आप? इतिहासकार कहते हैं कि टीपू के सांप्रदायिक होने की कहानी गढ़ी जा रही है। टीपू ऐसे भारतीय शासक थे जिनकी मौत मैदान जंग में अंग्रेजों के खिलाफ लड़ते लड़ते हुई थी। बताया था मैंने आपको। आपको पता है 2014 की गणतंत्र दिवस परेड में टीपू सुल्तान को एक अदम्य साहस वाला महान योद्धा बताया गया था। अरे भाई साहब देखो, 18वीं शताब्दी में अगर देखोगे ना, हर किसी ने लूटपाट की थी, बलात्कार किया था। साल 1791 में हुई बंगलुरु की तीसरी लड़ाई में 3000 लोग मारे गए थे। बहुत बड़े पैमाने पर बलात्कार और लूटपाट होती है, लेकिन हमारी जो सोच है ना वो 21वीं सदी के अनुसार ढलनी चाहिए और हमें ना सभी बलात्कारियों की निंदा करनी चाहिए, चाहे वो मराठा हो, ब्रिटानी हो या फिर दूसरों के हाथों में हुआ हो। टीपू के सबसे बड़े दुश्मनों में से एक हैदराबाद के निजाम थे। इस मामले में एक सांप्रदायिक रंग देना काफी ज्यादा गलत होगा। सच बात तो दोस्त ये है कि श्रृंगेरी मठ में जो लूटपाट जो हुई थी ना, वो मराठाओं ने की थी, टीपू ने उसकी हिफाजत की थी। तो इस हिसाब से तो चीजों को पलट जाना चाहिए। मैं सेलेक्टिव चीज नहीं बता रहा मैं आपको, पूरे प्रोपेगेंडा को मैं पलटने की कोशिश कर रहा हूं। टीपू सुल्तान को हिंदुओं का हत्यारा क्यों कहा जाता है? 1990 के दशक में ना बाबरी ढांचा और राम मंदिर को लेकर के जब विवाद चरम पर पहुंचा था ना, तो टीपू सुल्तान के प्रति नजरिए में एक बहुत बड़ा बदलाव देखने को मिला था। 1990 से पहले जब चीजें ठीक चल रही थी, इससे पहले तक तमाम स्कूल किताबों में ना उन्हें महान शासक की उपाधि दी जाती थी, लेकिन मंदिर मस्जिद का जब विवाद हुआ ना, उसके बीच ना टीपू की एक छवि को धर्मनिरपेक्ष शासक के बजाय ना एक मुस्लिम तानाशाह बना दिया गया, जो कि अपने आप में गलत है इतिहासकार अगर जिस हिसाब से बता रहे हैं उस हिसाब से। सबसे बड़ी बात तो यह है ना कि अगर हम टीपू सुल्तान के अगर दरबारियों को देखेंगे ना, सारे उच्च अधिकारी हिंदू ब्राह्मण ही हुआ करते थे। एक सबसे बड़े मजे की बात मैं आपको बताता हूँ, है ना, देखो अगर इतिहास से इतर अगर आप देखेंगे ना, बिल्कुल साफ दिखता है कि बीजेपी के नेताओं का ना कुछ साल पहले तक तो टीपू के लिए बहुत ज्यादा मतलब प्रेम उमड़ रहा था और एक नजरिया देखने का बिल्कुल अलग हो जाता था, लेकिन अब बिल्कुल उल्टा है, क्योंकि चेंज हो रहा है ना।
अभी पता ना येदियुरप्पा जी जब बीजेपी छोड़ी थी तो वे टीपू के स्मारक पर श्रद्धा सुमन चढ़ाने गए थे। टीपू एक खास तरीके की पगड़ी पहना करते थे और तलवार उनके हाथ में रखा करते थे। येदियुरप्पा ने टीपू पगड़ी और तलवार भी पहनी थी। ये तस्वीरें सोशल मीडिया पे आज भी मौजूद हैं, गूगल कर दीजिए पता चल जाएगा, येदियुरप्पा टीपू सुल्तान। बस इतना ही नहीं, बीजेपी के एक और पूर्व मुख्यमंत्री रहे हैं जगदीश शेट्टार, इनने भी ना वो, वो भी तस्वीर आपको इनकी मिल जाएगी जिसमें वो टीपू की पगड़ी पहने आपको नजर आ रहे हैं। शेट्टार ने तो टीपू की भूरी भूरी प्रशंसा की थी भाई साहब, भर भर के। 1970 के दशक में संघ ने भी टीपू को देशभक्त बताया था। अरे राष्ट्रपति, हमारे पूर्व राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने 2017 में कर्नाटक के विधानसभा के संयुक्त सत्र में ना टीपू की भर भर के तारीफ की थी। फिर वो बीजेपी वाले कवर अप करने लगे। अब इन उदाहरणों के बाद क्या कहा जाए, बीजेपी और आरएसएस के नेताओं का हृदय परिवर्तन आखिर हुआ तो हुआ कैसे? इनकी नजर में टीपू नायक से खलनायक कैसे बन गया? ये बनाने की कोशिश क्यों की गई? इसके पीछे वोट बैंक की राजनीति है या फिर बदले राजनीतिक माहौल में धर्म विशेष के नायकों को खंडित करने की किसी कार्यक्रम का यह हिस्सा है? क्या समझ में आया? अगर आ गया हो ना इस वीडियो को तीन व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर कर दो। ये तो मैंने बहुत ऊपर ऊपर आपको बातें बताई। अगर आपको इतिहास पूरा डिटेल में चाहिए, I just need your help, आप मुझे फाइनेंशियल सपोर्ट कीजिए, पेट्रियन मेंबरशिप दे रहा हूँ मैं आपको, और यूट्यूब ज्वाइन कर सकते हैं मेंबरशिप उसकी, ताकि मैं कम से कम पांच बंदों को तो मैं फंड कर सकूं। तो उसके बाद कंटेंट में आपको और गहराई देखने को मिलेगी और ज़्यादा फैक्ट देखने को मिलेंगे। लेकिन फिलहाल यहाँ पर मेरा फैक्ट को काउंटर करना था, वो मैंने कर दिया। इस वीडियो को तीन व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर कीजिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम। Stay updated, stay educated. सत्यमेव जयते। नमस्कार।